दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके ही चैनल socialbiku पे, एकमात्र भरोसेमंद चैनल जिस पे आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी जाती है बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा की जाती है। दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। इसमें राष्ट्रपति महोदय को जो पत्र लिखा गया उसकी पूरी जानकारी, साथ ही साथ जो भी नए अपडेट्स, जो भी क्रियान्वयन आज हाल फिलहाल में EPS 95 pensioners के केस में हुआ है वह इस वीडियो में समाहित रहेगा। मैं उन सभी को कवर करने वाला हूँ, पूरी जानकारी आप लोगों के साथ साझा करने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों को वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि सटीक और संपूर्ण इन्फॉर्मेशन आप सभी को प्राप्त हो सके। दोस्तों जैसा, जैसा कि आप सभी को पता है इस समय लॉकडाउन चल रहा है और मैं आशा करता हूं कि आप सभी अपने घर पे सुरक्षित होंगे। अपना अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा दोस्तों। और साथ ही साथ मैं एक छोटा सा और रिक्वेस्ट कर, करना चाहूँगा आप सभी के साथ कि आप लोग जो है गर्म पानी का साथ साथ सेवन करते रहिए। घर में ही योगा, प्राणायाम, ध्यान, इन सब चीज़ों को करिए। इस समय का भरपूर उपयोग करिए। अगर बाहर नहीं निकलना है तो घर में अगर आप रह रहे हैं इस समय का भरपूर उपयोग करिए और अपना अपनों का खूब ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। और अगर आप सभी लोग स्वस्थ हैं तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा कि आ, अपना जो फीलिंग है, अब आप सिर्फ एक कमेंट करिए, एवरीथिंग इज़ फाइन। अगर आप ये भी नहीं लिखना चाहते हैं तो आ, आपको लिखना है ई, कमेंट में आप लिखिए ई टी एफ। मैं समझ जाऊंगा कि यह हम एक पॉजिटिव माहौल बना रहे हैं कि सब कुछ सही है। ऐसा हमें जो है अपने अंदर महसूस करते रहना है, हमें इस तरह से अपने आप को पॉजिटिविटी रखनी है, अपने आप को एनर्जेटिक रखना है। कोई भी स्थिति हो, बहुत तरह के न्यूज़ चैनल्स आप देखते होंगे, सोशल मीडिया देखते होंगे, बहुत तरह की वीडियोज़ हैं, बहुत तरह के घटनाक्रम आज हाल फिलहाल में घटित हो रहे हैं जो कि आपको व्यथित भी कर सकते हैं। कई वीडियोज़ आपको चिंतित कर सकते हैं, कई अच्छे वीडियोज़ भी आ रहे हैं इस समय। चूँकि मैक्सिमम चीज़ें जो है वो बंद हो चुकी है, तो इस समय कई तरह के जो मैसेज है इन सभी को बीच, बीच में आप सभी को अपने आप को मोटिवेट रखना है, अपने आप को पॉजिटिव रखना है। तो आपको कमेंट करना है E T F everything is fine, सब कुछ सही है। आपको अपने अंदर ये महसूस करना है, आपको जरा सा भी इस स्थिति से नर्वस नहीं होना है। इस स्थिति में जरा सा भी कोई भी बहुत, आप अगर मीडिया देखते होंगे तो न्यूज़ चैनल पे कई तरह के वीडियोज़ आते होंगे जिसमें दिखा रहा है कि किस तरह से जो कोरोना वायरस के पेशेंट हैं उनकी क्या स्थिति है। बहुत ही मार्मिक, आपको हृदय में छेद कर, क्षिप्त कर सकता है, आपको विक्षिप्त कर सकता है। इस तरह की वीडियोज़ है, मार्मिक वीडियोज़ है। तो उन सभी से आपको बिल्कुल भी प्रभावित नहीं होना है, खुद को मजबूत रखना है, संयमित रखना है, व्यवस्थित रखना है, अपना खूब ख्याल रखना है। और कुछ चीज़ें जैसे कि जिसको आप इजीली घर पे कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि योगा हो गया, ध्यान हो गया, मेडिटेशन, इन सब कामों को आपको घर पे करते रहना है, इन सब चीज़ों को स्टॉप नहीं करना है। और गर्म पेय पदार्थ, काढ़ा हो गया, घर पे ज़्यादा से ज़्यादा काढ़ा लीजिए, गर्म पानी का सेवन करिए, इन सब चीज़ों का भी कंटिन्यूसली आप सेवन करते रहिए।
तो काफ़ी लंबे समय से चूँकि लॉकडाउन चल रहा है इसलिए काफ़ी अपडेट्स मैंने नहीं साझा किया है, काफ़ी अपडेट्स जो है आप लोगों के साथ साझा नहीं कर पा रहा था क्योंकि लॉकडाउन थी, परिस्थितियाँ विपरीत थी और टेक्निकल कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे थे, इंटरनेट कनेक्टिविटी की इशू थी। इन सब चीज़ों की वजह से मैं कई चीज़ आप लोगों के साथ नहीं साझा कर पाया। लेकिन मेरी प्रयास रहेगी कि आने वाले समय में मैं आप लोगों के साथ मैक्सिमम जो है टाइम आप लोग को दे सकूं और मैक्सिमम जो है अपलोड्स जितने भी हो सके मैं वीडियोज़ आप लोग के साथ साझा कर सकूं। मेरी पूरी प्रयास रहेगी इस कड़ी में और आने वाले समय में आप देखेंगे कि हम जो है कंटिन्यूसली आप लोग के लिए अपडेट्स और जो भी हम कुछ सिर्फ अपडेट्स नहीं लेके आते हैं, सिर्फ एक मुद्दे पे बात नहीं करते हैं, जो भी हम बातें करते हैं वो एक जो है वैश्विक स्तर पे बात किए करते हैं। चाहे आप वीडियोस में जाके देखेंगे तो हर एक वीडियोस आपको कुछ ना कुछ अलग हट के देखने को मिलता है, कुछ ना कुछ अलग सोच आती है, जो कि मेरा पूरा प्रयास रहता है कि आप सभी के साथ मैं अपना अपनी बातों को साझा कर सकूं। क्योंकि जो मैक्सिमम जो आ, हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, जो हमारे चैनल से जुड़े हुए लोग हैं, उन सभी की उम्र जो है साठ से अस्सी वर्ष तक रहती है। तो मैं वो चीज़ें लेके आता हूं जो कि एक सामाजिक जो है बंधन में बंध सके, जो एक सामाजिक रूप में ज़रूरत है हमारे समय को, हमारे समाज को। जैसे कि कल ही मैंने एक वीडियो आप लोगों के साथ साझा किया था जिसमें कि मैं पौधा लगाया था। तो ऐसी कुछ चीज़ें लेके आता रहता हूँ। मेरा उद्देश्य बहुत ज़्यादा जो है लोगों को भ्रामक भ्रांतियों से दूर रखने का है, इसलिए मैं बहुत ही न्यूट्रल तरीके से आप लोगों के साथ पेश आता हूँ, चीज़ों को लेके आता हूँ जो कि बहुत ही सहज और स्वाभाविक तौर पे आप इसे समझ सके। इस तरह से मेरी पूरी कोशिश रहती है। तो अब चलिए बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। जो E P S ninety five pensioners की तरफ से अपडेट निकल के आ रहा है उसके बारे में बात की जाएगी। आप सभी को बता दूं कि E P S ninety five pensioners के लिए जो अपडेट निकल के आ रहा है वह है ninety five E P S ninety five national action committee के हवाले। प्रदीप श्रीवास्तव जी जो कि प्रांतीय अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष, राष्ट्रीय संघर्ष समिति के हैं, वो उत्तर प्रदेश रजिस्ट्रेशन नंबर उनका ये है। उनके द्वारा एक पत्र लिखा गया है और एक अपील भी की गई है इसमें, और माननीय राष्ट्रपति महोदय से जी से, जो कि Ram_Nath_Kovind जी हैं, जो कि वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति हैं, उनको एक जो है पत्र लिखा गया है। वो पत्र मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ और इसका जो भी इंफॉर्मेशन जो है, जो कंटेंट है, वो भी मैं आप लोगों के साथ साझा करूँगा। तो पत्र काफ़ी Latest है, ये तीस तारीख का अपडेट है, यानी तीस अप्रैल दो हज़ार बीस का। आज की जो डेट की बात की जाए तो एक मई है, यानी एक दिन पहले का ये अपडेट है। इसमें बात की गई है सीधे राष्ट्रपति महोदय को संबोधित करते हुए। इसमें क्या कहा गया है, सेवा में माननीय राष्ट्रपति महोदय, भारत सरकार, मार्मिक अपील है। विषय है ज्येष्ठ श्रेष्ठ वयोवृद्ध नागरिकों की तरफ से इस उम्मीद के साथ कि आप हमारे दुर्दशा से अवगत हो और एक सार्थक प्रयास कर सरकार को अपना वादा दिलाएं, अपना वादा याद दिलाएं। तो विषय देखिए काफ़ी जो है महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये सीधे महोदय जी को, राष्ट्रपति महोदय जी को प्राप्त होगा।
महोदय, आपके जानकारी में लाना है कि EPS 95 के सदस्य जो भारत सरकार निगम, राज्य सरकार निगम एवं प्राइवेट उद्योग संस्थाओं के कर्मचारी रहे हैं, जो विभिन्न संस्थाओं में 35 से 40 साल तक की सेवा के उपरांत सेवानिवृत्त कर pension के रूप में मात्र 300 से 2500 तक की pension के रूप में पाते हैं, यानी 300 से लेकर 2500 रुपये तक प्राप्त होता है, जो कि पैंसठ लाख पेंशनर्स में से यानी 28 लाख लोगों को 1000 रुपये से भी कम, 22 लाख लोगों को 2000 से भी कम पाते हैं। जबकि इस महंगाई में गुजारा करना संभव नहीं है। और महंगाई आप समझ सकते हैं कि इस समय काफ़ी जो है बढ़ चुका है, जब से ये लॉकडाउन लगा हुआ है, जो दुकानें हैं रेट बढ़ा के ले रही हैं और वो अगर आप उनसे उस पर डिस्कस भी करते हैं तो वो क्लियरली बोलते हैं कि हमें भी उतने ही रेट पे महंगा मिल रहा है, लेकिन उनकी भी कहीं ना कहीं गलती नहीं है। सप्लाई चेन का इशू है जिस वजह से ये चीज़ें महंगी हो जा रही है, जितना डिमांड है उतनी आपूर्ति नहीं हो पा रही है, जिस वजह से चीज़ें थोड़ी महंगी आपको मिल रही हैं और इस चीज़ को समझने की भी बात है। जबकि इस महंगाई में गुजारा करना संभव नहीं है, दवा का खर्च भी पूरा नहीं हो पाता, जो गरीब रेखा से नीचे जीवन यापन बड़ी मुश्किल से करने को मजबूर है, जबकि अपने 30 से 35 साल नौकरी के दौरान अपने वेतन से भविष्य के लिए पाँच सौ इकतालीस रुपये का अंशदान की कटौती करा कराकर सरकार के पास जमा कराया था कि बुढ़ापे में pension के रूप में प्राप्त होगा, जिससे अपना जीवन यापन अच्छी तरह से कर पाएंगे। आज निराश और निराश्रित हैं। वर्ष 2013 में राज्यसभा सांसद श्री भगत सिंह कोश्यारी जी की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी, जिसकी रिपोर्ट कम से कम तीन हज़ार रुपये डीए आज भी राज्यसभा चर्चा के लिए विवश है। जबकि माननीय सांसद श्री प्रकाश जावड़ेकर ने उसी समय ये वादा हम लोगों से किया कि हमारी सरकार आई तो हम कोश्यारी कमेटी के रिपोर्ट को लागू करेंगे, जबकि सरकार को छः साल बाद भी हमारी स्थिति वही है और मजबूर होकर हमें राष्ट्रीय संघर्ष समिति के बैनर के तहत पैंसठ लाख पेंशनर्स, उनके निराश्रित पाँच करोड़ नियमित कर्मचारी जो आज सेवारत हैं, विभिन्न संस्थाओं में शामिल हैं, आंदोलन को मजबूर हैं। आपसे सादर अनुरोध है कि आप अपने स्तर के प्रयास कर ये निरीह निराश्रित गरीब वयोवृद्ध नागरिकों के हितों की रक्षा करें और हमारी तरफ से अपील कर सरकार को याद दिलाएं कि मदद की अपील करें। सरकार से यह बात कही गई है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह जो है प्रवीण प्रदीप श्रीवास्तव जी हैं, जो कि प्रांतीय अध्यक्ष हैं उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय संघर्ष समिति के, इनके द्वारा यह जो है पत्र माननीय जो है राष्ट्रपति महोदय जी को यह लिखा गया है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसे जो है किन किन लोगों के साथ साझा भी किया गया है, ट्विटर के माध्यम से इसे साझा किया गया है, वो भी मैं आप लोगों के साथ दिखाता हूँ।
अब देखिए यहाँ पर आप इसे जो है प्रदीप कुमार श्रीवास्तव जी द्वारा ही साझा किया गया है और इसे राष्ट्रपति भवन, वीपी सेक्रेटेरिएट और नेशनल इलेक्शन कमेटी वन को साझा करते हुए यह जो है पत्र आप देख सकते हैं ट्विटर के माध्यम से आ, लोगों तक पहुंचाया गया है। और इस पर एक ब्रिजेश जी द्वारा कमेंट किया गया है, अध्यक्ष महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय ने जरूर संज्ञान लिया होगा क्योंकि आपने गणराज्य गणराज्य भारत की सबसे ऊंची कुर्सी से अपील किया है, जो कि माननीय सर्वोच्च अदालत से भी बड़ी चेयर है। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि सीधे राष्ट्रपति Ram Nath Kovind जी से यह निवेदन किया गया है। अब देखना यह है कि क्या राष्ट्रपति के द्वारा किसी प्रकार का कोई इस पर संज्ञानता दिखाते हुए पेंशनर्स के हक में किसी प्रकार का कोई निर्णय लिया जाता है, यह तो आने वाला वक्त बताएगा। पर बात की जाए प्रयास की, तो प्रयास कंटिन्यूसली जारी है। हर एक संस्थाओं के द्वारा कोशिश की जा रही है कि पेंशनर्स के जो मुद्दे हैं उसे जल्द से जल्द सॉल्व किया जाए। तो यह काफ़ी कुछ महत्वपूर्ण अपडेट था जो कि आप ही के लिए था, जो कि आपके साथ मैंने साझा किया। दोस्तों काफ़ी लंबा चूँकि वीडियो हो जाएगा, इसलिए काफ़ी कंटेंट मैं अगले वीडियो में लेके आऊँगा आप लोग के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने चैनल में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो नीचे के रेड बटन को प्रेस करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। परिवार के साथ जुड़िए, लोगों से जुड़िए, इस चैनल से जुड़िए, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा और सटीक इन्फॉर्मेशन जो है प्राप्त हो सके। जो भी कंटेंट मिलेगा जेन्युइन मिलेगा आप लोग के लिए। तो इतना ही, आप हमें इजाज़त दीजिए। अपना एक बार फिर कहूँगा, अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।